नमस्कार दोस्तों, मैं Umang कुमार सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल एग्ज़ाम nagri में। और आज के दिन अभी मैं दो वीडियो अपलोड करूंगा, एक स्पेक्ट्रम की, एक लुसेंट की। तो अभी जो है मैं बता दूं आपको स्पेक्ट्रम शुरू करने से पहले कि लू-, लुसेंट में आ, हमने जो है साइंस हमने शुरू किया है, फिजिक्स पढ़ लिया, पूरा तीस दिन का टारगेट था, मतलब तीस क्लासेस का टारगेट मैं कहूँगा, तीस दिन में मैंने तो ख़त्म नहीं किया, तो तीस क्लास ही इनफ है जिसमें पूरा लुसेंट ख़त्म हो जाता है। और आज जो है तेईसवां दिन ख़त्म होगा। तेईसवें दिन में हम लोग रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री जो है उसका आधा पोर्शन कंप्लीट करेंगे नोट्स के साथ। तो इसके बाद वो वीडियो आएगा। अभी ये आधुनिक भारत का इतिहास आपके सामने ये जो किताब दिख रही है, ये मोटी सी किताब, <clears throat> इसका लगभग अस्सी परसेंट हम लोग ख़त्म कर चुके हैं। ये देखिए यहाँ तक, जहाँ तक वो ये किताब गंदा दिख रहा होगा ना, जहाँ तक आप पढ़ेंगे ना वो ऐसे ही काला जैसा हो जाएगा। और यहाँ पे इसे पेज मुड़ा हुआ भी है, तो ये कृषक आंदोलन पढ़ना है, लेकिन अभी जो हम पढ़ने वाले हैं वो चैप्टर नंबर तीस, मैं बता दूं को टोटल जो है चौंतीस या पैंतीस चैप्टर हैं, इसमें हम चैप्टर नंबर तीस आज पढ़ रहे हैं। ये जो आपको पीछे दिखाई दे रहा है इतना स्पेक्ट्रम का लगभग अस्सी परसेंट बुक, हज़ार पेज की बुक है और इसमें छः सात सौ पेज, तो ये इतना जो है हम लोग कवर कर चुके हैं नोट्स के साथ। अगर आपने अभी तक वीडियोस नहीं देखा है तो पहले जाके उन वीडियोस को देख लीजिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। और घटनाक्रमवार इतिहास में अगर आप पढ़ते हैं तो आपको इतिहास पढ़ने में बहुत मज़ा आने वाला है। मैंने खुद जो है BPSC में हमेशा अपना सब्जेक्ट, अपना विषय जो है वैकल्पिक विषय इतिहास रखा है, तो इसलिए मैं विकल्प ढूंढते रहता हूं कि कितने आसान तरीके से आपको इतिहास जो है मैं पढ़ा सकूं और आपके साथ खुद भी पढ़ सकूं। चलिए आज का जो चैप्टर है भारत में शिक्षा का विकास, हम लोग शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, हम लोग हर जगह ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं, हम लोग हर जगह कुछ ना कुछ सीखना चाहते हैं। तो सीखने के क्रम में, सीखने के क्रम में हमें अलग-अलग लेसन मिलते हैं, अलग-अलग जानकारियाँ मिलती हैं, तो सभी चीज़ें जो है मिला जुला के शिक्षा का भाग होता है। तो वैसे ही आज हम भारत में शिक्षा का विकास पढ़ेंगे। और ये शिक्षा का विकास पढ़ने से पहले मैं एक छोटी सी बात आपको बता दूं, ये दो चरणों में पढ़ेंगे, मतलब इस वीडियो में ही हम दोनों चरण पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे आज़ादी के पहले, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले, यानी कि ब्रिटिश, मैंने इंग्लिश में लिख दिया, ब्रिटिश राज्य में, ब्रिटिश साम्राज्य में, जिस समय ब्रिटिश का राज था, अंग्रेजों का राज था, तब कैसे शिक्षा का विकास हुआ। और उसके बाद आज़ादी के बाद, है ना, आज़ादी के बाद कैसे शिक्षा का विकास हुआ, हम लोग पूरा पढ़ेंगे। इसमें जो है ब्रिटिश में भी कई चरण हैं, जैसे कंपनी शासन के अंतर्गत शैक्षणिक विकास। हम सभी जानते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई हुई थी। अठारह सौ सत्तावन से पहले कंपनी का शासन था। यहाँ पर कंपनी अपने हिसाब से जो मनाती थी वो करती थी। अठारह सौ सत्तावन के बाद अठारह सौ अंठावन में ये लड़ाई जब अठारह सौ सत्तावन का हुआ, मतलब ये क्रांति हुई, तो इसके बाद अठारह सौ अंठावन में ब्रिटिश क्राउन का शासन हो गया। तो क्राउन के शासन में फिर शिक्षा का विकास कैसे हुआ, अलग-अलग वैचारिक तरीके से और अलग-अलग हम लोगों के वैचारिक मतों को प्राप्त करते हुए हम पढ़ेंगे। बहुत ही आसान तरीके से, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको दिखा दूं, चैप्टर नंबर तीस है, पेज नंबर शुरू है ये पाँच सौ उनसठ। पाँच सौ उनसठ से ये पूरा जो ओ चैप्टर है ये है पाँच सौ बहत्तर तक। ये रहा पेज नंबर पाँच सौ बहत्तर। तो उनसठ और बहत्तर, दस उनहत्तर और तीन, लगभग चौदह पेज है ना, क्योंकि ये उनसठ भी उसमें आ जाता है। तो टोटल फोर्टीन पेज का ये चैप्टर है और इसमें हम लोगों ने कैसे इसको पढ़ा है। उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आपको सलाह देना चाहूँगा कि एक बार मेरे नोट्स पढ़ने से पहले इसको आप इतना जो है ग्यारह पेज ध्यान से अपना दिमाग लगा के एक बार पढ़ लीजिए, उसके बाद देखिए नोट्स कैसे बने। चलिए आपको लेके चलता हूँ सीधे नोट्स पे। तो ये मेरी नोट की किताब है स्पेक्ट्रम्स की, और नोट्स में देखिए स्पेक्ट्रम में ये सारे जो है विषय समरीज हैं, कौन-कौन से कितने पेज में है, सारे चैप्टर मैंने लिखे हैं। और अंततः यहाँ मैं लिखने में दो सौ सैंतालीस पेज से है ना, भारत में शिक्षा का विकास दो सौ सैंतालीस पेज से कितने पेज तक है, तो मैं यहाँ पेज नंबर लिख के देख देख के लिख देता हूँ। अब देखिए दो सौ चौवन, चौदह पेज था, मैंने इसको सात पेज बना दिया। यही तो नोट्स होते हैं, कम शब्दों में हमें समझना होता है सभी चीज़ों को। तो चलिए बिना देर किए हुए मैं आपकी जिज्ञासा को समझता हूँ और लेके चलता हूँ आपको उस नोट्स पे। कैसे जो है देखते देखते ये दो सौ अढ़ाई सौ पेज का जो है नोट्स तैयार हो गया। अभी आपको सारी चीज़ें एक एक करके समझ आप समझेंगे और आपको पता चल जाएगा कि कैसे जो है यहाँ पे हम लोग आए। तो अभी आपके सामने है भारत में शिक्षा का विकास, इससे पहले जो हमने क्या पढ़ा था, भारत में प्रेस का विकास, और उससे पहले था भारत में ब्रिटिश शासन का औद्योगिक प्रभाव। तो देखिए कैसे हम नोट्स बना बना के सारी चीज़ों को जो है पॉइंट वाइज पॉइंट पढ़ते जा रहे हैं, समझते जा रहे हैं। जितना समझेंगे उतना अच्छा रहेगा। प्रश्न में जब भी प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षा में तो आपसे ये नहीं पूछा जाता कि कितना जानते हैं, ये देखा जाता है कि आपको उससे क्या जानकारी मिली, आपने क्या सीखा उससे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपके सामने आपके स्क्रीन पे यहाँ नज़र आ रहा होगा, थोड़ा सा मैं कैमरा ठीक कर लूँ, आपके स्क्रीन पे यहाँ नज़र आ रहा होगा कंपनी के अंतर्गत शिक्षा का विकास। जी हाँ, कंपनी के अंतर्गत शिक्षा का विकास। पहले हम इसको ध्यान से पढ़ते हैं। क्या हुआ, 1781 में वॉरेन हेस्टिंग्स द्वारा एक मदरसा की स्थापना की गई कलकत्ता में। ठीक है, 1781 में वॉरेन हेस्टिंग्स द्वारा क्या किया, पहली बार एक मदरसा की स्थापना कलकत्ता में की गई। उसके बाद 10 साल के बाद 1791 में जोनाथन डंकन द्वारा बनारस में एक संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई। और तब जाके 1800 में लॉर्ड वेलेजली, ये तीन आप लोग याद रखिए, 10-10 साल पे देखिए हो रहा है घटना, है ना, इक्यासी, इक्यानवे, अठारह सौ। अठारह सौ में लॉर्ड वेलेजली द्वारा कंपनी के असैनिक अधिकारियों की शिक्षा हेतु फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई। अब ये तीन घटनाएं अगर आप याद करते हैं कंपनी के अंतर्गत, है ना, क्योंकि रेगुलेटिंग एक्ट आया था, तो उसी के बाद जो है वॉरेन हेस्टिंग्स ने एक मदरसा की स्थापना की। कब की? 1781 में। उसके बाद 1791 में जोनाथन डंकन द्वारा बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई और 1800 में लॉर्ड वेलेजली। तो आपको क्या याद रखना है, 1781 वॉरेन हेस्टिंग्स मदरसा कलकत्ता, उसके बाद फिर 1791 याद रखना है जोनाथन डंकन बनारस में संस्कृत कॉलेज, और 1800 में लॉर्ड वेलेजली असैनिक अधिकारी यानी अधिकारियों के लिए एक फोर्ट विलियम कॉलेज। यही तो है, कुछ शब्द आप ध्यान में रखेंगे तो आपको पूरा नोट्स अच्छे से तैयार हो जाएगा। ये हो गया। उद्देश्य क्या था, आखिरकार उद्देश्य क्या था, हम इसके अंतर्गत ये सब पढ़ेंगे। 1813 के चार्टर एक्ट में कुछ शुरुआत हुई, उसके बाद कुछ विवाद हुआ, उसके बाद लॉर्ड मैकाले का एक स्मरण पत्र आया, थॉमसन ने कुछ प्रयास किए। तो देखिए आपको कैसे ये चीज़ें ध्यान में रहेंगी, दो तीन बार ठीक से देखने पर आपको याद हो जाएंगी। चलिए, उद्देश्य क्या है, आप कभी भी इतिहास पढ़िए ना इस तरह के सब्जेक्ट, तो आपको क्या करना है कि अपने हिसाब से एक बुद्धिजीवी की तरह सोचना है। आप ये मत समझिए कि आप किताब से पढ़ रहे हैं या आप किसी चीज़ को, लिखी हुई चीज़ को आप पढ़ रहे हैं, आप उसको समझिए, आपको समझना है, बस मैं समझने के लिए बोलता हूँ। तो ये तीन महान लोग थे और तीनों ने कुछ बड़े काम किए। इसका उद्देश्य क्या था? कंपनी को शिक्षित भारतीय जो शास्त्रीय तथा स्थानीय भाषा के अच्छे ज्ञाता हो और प्रशासन में मदद कर सके, उनका उद्देश्य एक ये था। आखिर अंग्रेज शिक्षा का विकास क्यों करेंगे, जरा सोचिए।
अंग्रेजों को इससे क्या फ़ायदा? तो फ़ायदा ये कि भारतीय पढ़ लेंगे, और भारतीय पढ़ लेंगे तो हमारे ब्रिटेन से ज़्यादा ज़्यादा आदमी नहीं लाएंगे, यहीं के आदमी को कम पैसे में दे के अपना काम चला लेंगे, वेतन दे के, है ना। तो उनका एक उद्देश्य ये था कि कंपनी को क्या ज़रूरत थी, शिक्षित भारतीयों की ज़रूरत थी, है ना। और ऐसे लोग जो थे जो स्थानीय भाषा तो जानते ही थे, साथ साथ वो कुछ अच्छे ज्ञाता भी रहेंगे तो प्रशासन में मदद करेंगे। समझ गए? याद नहीं है, समझ गए तो याद है। उसके बाद न्यायालय में हिंदू मुस्लिम कानून की व्याख्या करे तथा सरकार को परामर्श दे, पत्र व्यवहार में मदद करे। वही चीज हो गई कि यहाँ पे देखिए असैनिक अधिकारियों की ट्रेनिंग के लिए की गई स्थापना, संस्कृत कॉलेज से शास्त्रीय शिक्षा मिलती है, मदरसा में मुस्लिमों को शिक्षा मिलती है। तो मतलब कुल मिला के हिंदू और मुस्लिम दोनों को जो है अच्छी जानकारी हो और वो सरकार को परामर्श भी दे, पत्र व्यवहार करे और हर तरह के कार्यों में मदद करे। हो गया, ये लाइन खत्म। आगे देखिए, अब आया 1813 का चार्टर एक्ट। उसमें शिक्षा के लिए कुछ काम किए गए, जैसे स्थानीय विद्वानों को प्रोत्साहित किया गया। जो लोग लोकली लोकली जो लोग अच्छे पढ़े लिखे में जाने जाते थे उनको आगे लाया गया। विज्ञान के ज्ञान को प्रारंभ तथा उन्नत करने का उद्देश्य था। विज्ञान होता क्या था कि कुछ भी अफवाह फैलती थी ना तो बड़ी तेज़ी से फैलती थी, लोग आंख मूंद के उस पर विश्वास करते थे। तो अंग्रेज चाहते थे कि हमारे खिलाफ जो कुछ लोग भड़का भी देते हैं, जैसे कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, प्रूफ नहीं था कि वो गोली में गाय की चर्बी थी या सुअर की चर्बी थी, बस ये हल्ला उड़ा और उन्होंने जो है इसे काटने से मना कर दिया और पूरा जो है मारधार हो गया। ये प्रूफ्ड नहीं है अभी तक, लेकिन ऐसा अफवाह उड़ा था उस समय। तो अंग्रेज चाहते थे कि इन सबसे ऊपर लोग वैज्ञानिक तरीके से सोचे, है ना, लोग जो है वैज्ञानिक तरीके से सोचे, इसलिए विज्ञान के ज्ञान को प्रारंभ और उन्नत करने का उद्देश्य था। ऊपर से एक लाख की राशि प्रतिवर्ष उन्हें शिक्षा पे खर्च करनी थी। उन्होंने अपना एक बजट बना लिया कि हमें जो है कम से कम एक लाख रुपए की राशि जो है वो शिक्षा पे खर्च करनी है। भारी मात्रा में शिक्षा संस्थान की स्थापना करनी है। अब शिक्षा संस्थान की संख्या कम है तो ज़्यादा से ज़्यादा हमें शिक्षण संस्थान खोलने हैं। कलकत्ता, आगरा, बनारस में तीन संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना भी हुई। तो ये कुछ कार्य हुए 1813 के चार्टर एक्ट में। तो शिक्षा के संबंध में जब हम शिक्षा का विकास पढ़ रहे हैं दोस्त, और शिक्षा में कंपनी के अंतर्गत जो जो काम हुए हैं, तो कंपनी का जब तक शासन था यानी अठारह सौ सत्तावन तक, तब तक जो जो कार्य हुआ, जो जो आपकी जानकारी में हैं, उनको आप लोग ध्यान में रखिए, जो कि शिक्षा के क्षेत्र में हुए थे। जी हाँ, शिक्षा के क्षेत्र में हुए थे। अब देखिए, ये है आंग्ल प्राच्य विवाद। ये क्या है भैया? आंग्ल प्राच्य विवाद। <clears throat> तो यहाँ पे एक विवाद भी शुरू हो गया था। अंग्रेज जो कि पश्चिमी सभ्यता से संबंधित थे, तो यहाँ पे विवाद क्या था? आंग्ल शिक्षा समर्थक जो थे और प्राच्य शिक्षा समर्थक में विवाद हो गया। यानी जो अंग्रेजी शिक्षा है ना और जो हमारा शास्त्रीय शिक्षा है, उन दोनों में विवाद हो गया। क्या विवाद हुआ? तो आंग्ल जो थे अंग्रेजी शिक्षा के समर्थक थे और प्राच्य जो कहते थे वो बोलते थे परंपरागत भारतीय भाषा को सिखाइए, हमें साहित्य सिखाइए, हमें हमारी संस्कृति सिखाइए, हमें राम का इतिहास चाहिए, हमें जीसस के बारे में नहीं पढ़ना है, हमें अपनी परंपरागत शिक्षा में आगे बढ़ना है। होता नहीं है आज के दौर में भी लोग क्या कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि हमें जो है, जो जैसे आदिवासी देखिए, वो लोग अपनी परंपरागत चीज़ों को बनाए रखना चाहते हैं, वो नहीं चाहते कि हमारे जंगल में कोई हस्तक्षेप करे। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे भी हो रहा था। तो अंग्रेजी शिक्षा ही चाहते थे अंग्रेज और प्राच्य कहते थे नहीं हमें भारतीय भाषा में चाहिए। तो भारतीय भाषा में शिक्षा देंगे तो अंग्रेजों को क्या फ़ायदा? ये एक विवाद यहाँ पे खड़ा हुआ है, इसी को आंग्ल प्राच्य विवाद बोलते हैं। तो अब जाके आया लॉर्ड मैकाले। आपने लॉर्ड मैकाले का नाम सुना होगा। लॉर्ड मैकाले, लॉर्ड मैकाले का स्मरण पत्र 1835 में आया। ये सब देख लीजिए, अठारह सौ सत्तावन के पहली घटना हो रही है। क्या हुआ उन्होंने लॉर्ड मैकाले ने, तो सबसे पहला जो उन्होंने काम किया, आंग्ल दल को समर्थन दिया। विवाद किसमें था? दो आदमी में, आंग्ल में और प्राच्य में। उन्होंने किसको समर्थन दिया? आंग्ल को, अंग्रेजों को। क्यों? तो उन्होंने कहा कि शिक्षा हेतु अंग्रेजी माध्यम को सबसे उत्तम बताया। उनके पीछे कारण था। आजकल हम लोग भी कहते हैं कि अगर अंग्रेजी जान गए तो आप किसी भी देश में जाइएगा, आप बोल सकते हैं, बिकॉज अंग्रेजी, English is the global language बोला जाता है। ठीक है, हिंदी सीखेगा तो भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, है ना, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ा मोड़ा मलेशिया, मॉरिशस वगैरह में, यहाँ जहाँ हिंदी लोग ज़्यादा रहते हैं वहाँ, लेकिन अंग्रेजी से आप पूरे पूरे विश्व घूम सकते हैं। तो इसलिए अंग्रेजी को ग्लोबल लैंग्वेज दे का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि यह माध्यम सबसे बेस्ट है। ठीक है, तो इस तरह से उन्होंने आंग्ल दल का समर्थन किया। भारतीय साहित्य तथा भाषा को बहुत निम्न स्तर का कहा। उन्होंने कहा कि कब तक पुरानी चीज़ों में उलझे रहेंगे। भारतीय भाषा ठीक है, आपके बोलचाल के लिए सही है, लेकिन ये बहुत ही निम्न स्तर की है, हमें ऊंचा उठना है तो हमें अंग्रेजी बोलना है। ठीक है, तो उन्होंने भारतीय साहित्य तथा भाषा को बहुत निम्न स्तर कहा। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, लॉर्ड मैकाले ने कहा। उनके स्मरण पत्र में ये सब चीज़ें लिखी हुई थी। और क्या लिखी हुई थी? सभी बड़े शिक्षण संस्थान में भाषा का माध्यम अंग्रेजी हो हो गया तथा जनसाधारण की शिक्षा को की उपेक्षा की गई। ठीक है, यानी सभी जितने भी बड़े शिक्षण संस्थान थे सब में कहा गया कि मीडियम क्या रखिए, भाषा अंग्रेजी रखिए। और ये भूल गए कि ये जो शिक्षण संस्थान है ये भारत में खुले हैं और भारत में पहले से लोग इतने अंग्रेजी के बहुत बड़े जानकार नहीं हैं, या जनसाधारण कुछ लोग बहुत जानकार हैं, लेकिन जो जनसाधारण जो महत्तम लोग भी, अधिकतम जो लोग हैं वो सभी को स्थानीय भाषा चाहिए, हिंदी चाहिए, लेकिन उन सब की उपेक्षा की गई, उन्हें इग्नोर किया गया। इस सिद्धांत को अधोगामी विप्रे विप्रवेशन सिद्धांत कहते हैं, यानी डाउनवर्ड इन्फिल्ट्रेशन थ्योरी के नाम से जाना जाता है। तो कभी-कभी इसको एक्सप्लेन करने के लिए भी आ जाता है, एक्सप्लेन कीजिए क्या है ये शिक्षा के क्षेत्र में अधोगामी विप्रवेशन सिद्धांत क्या है। बहुत सारे लोग इसको छोड़ देंगे इसको, क्योंकि इन्होंने कभी सुना ही नहीं नाम, है ना। तो लॉर्ड मैकाले का जो स्मरण पत्र था उसी को उन, उन्होंने जो चीज़ों की व्याख्या की थी, उन्होंने जो सिद्धांत दर्शाया था, इसी को हम लोग डाउनवर्ड इन्फिल्ट्रेशन थ्योरी बोलते हैं, अधोगामी विप्रवेशन का सिद्धांत। आसान है, कितना आसान था। तो हमने ये पढ़ा कैसे पहले थोड़ा सुधार हुआ, क्या उद्देश्य था, 1813 के चार्टर में क्या सुधार हुआ, क्या विवाद हुआ, और फिर लॉर्ड मैकाले ने अपने स्मरण पत्र में क्या लिखा, ये चीज़ यहाँ तक कंप्लीट, कोई दिक्कत नहीं, याद भी हो गया होगा। अभी आप में एबिलिटी हो गई शिक्षा के विकास में। अगर पूछा जाए कंपनी के अंतर्गत शिक्षा के विकास का योगदान बताइए तो कुछ शब्दों में, 50 शब्दों में, तो आप बड़े अच्छे से लिख सकते हैं। आगे देखिए थॉमसन का प्रभाव, थॉमसन का प्रभाव ध्यान से देखिएगा। 1843-53, अभी देखिए संतावन नजदीक आ रहा है। समय था जब देसी भाषाओं द्वारा ग्राम शिक्षा की विस्तृत योजना बनाई गई, इसमें कमी पाई गई। बोला नहीं मैकाले साहब ये भारत है, इतना आसान काम नहीं है अंग्रेजी, अंग्रेजी सबको रटवा देना। तब माना अंग्रेजों ने कि नहीं ठीक है, हमें कंप्लीट इंग्लिश नहीं, हमें क्या करना चाहिए, जो गाँवों में जो शिक्षा संस्थान है वहाँ पे देसी भाषाओं में हम जो भाषा है, बंगाल में बंगाली, तमिलनाडु में तमिल, केरल में मलयालम, तो जहाँ जहाँ वहाँ की देसी भाषाएँ हैं, खासकर हिंदी को कॉमन जो कि आज भी है, तो कोशिश की जाए कि देसी भाषा में ही वहाँ या स्थानीय भाषा में ही वहाँ शिक्षा दी जाए। उसके बाद छोटे पूर्ण अंग्रेजी विद्यालयों को बंद कर दिया जाए। जो छोटे-छोटे स्कूल हैं जिसमें क-, कहते हैं ना कंप्लीट इंग्लिश मीडियम स्कूल, उसको बंद करो। छोटे-छोटे कंप्लीट मीडियम स्कूल है उसको बंद करो, क्योंकि बच्चे सीखेंगे ही नहीं। उसके बाद कृषि तथा क्षेत्रमिति संबंधी अध्ययन और शिक्षा विभाग की स्थापना, यही थॉमसन का प्र-, प्रयास था, उन्होंने शिक्षा विभाग की स्थापना के लिए पैरवी की थी, ठीक है। और कहा था कि भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो कृषि और खेती में क्षेत्रमिति का उपयोग होता है, क्षेत्र का क्षेत्रफल निकालना, बांटना, काटना सब होता है। तो कृषि और क्षेत्रमिति संबंधी अध्ययन को उन्होंने, उन्होंने बल दिया। थॉमसन ने ये कुछ प्रयास किए। अब यहाँ पे क्या हुआ, चार्ल्स वुड डिस्पैच बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने पढ़ा भी होगा चार्ल्स वुड डिस्पैच। एक नंबरिया क्वेश्चन में इससे क्वेश्चन आते हैं कि चार्ल्स वुड डिस्पैच है ना, चार्ल्स वुड डिस्पैच क्या है, किससे संबंधित है, शिक्षा से संबंधित। कब आया? अठारह सौ चौवन में। चलिए जानते हैं डिटेल में, आज मैं इसके बारे में आपको बता ही देता हूं। सबसे पहले जान लीजिए, इसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा इसको कहा जाता है चार्ल्स वुड डिस्पैच को, क्योंकि इससे बहुत सुधार आया था शिक्षा के क्षेत्र में। अच्छा, तो इसकी तो बड़ी जिज्ञासा होगी ना मन में कि भाई ऐसा क्या-क्या चीज़ था इसमें, जरा देखा जाए। तो देखने के बाद आप लोग भी कहेंगे सही में भाई चार्ल्स वुड डिस्पैच जो आया था वो अच्छा चीज़ था, क्योंकि इसलिए तो इसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। चलिए जानते हैं क्या-क्या सिफारिशें थी। ये सिफारिशें देखिए क्या-क्या सिफारिशें थी। पहला सिफारिश नंबर वन क्या था? <clears throat> सरकार जनसाधारण की शिक्षा का वहन स्वयं करे, यानी जो पब्लिक है, पब्लिक उनके जो एजुकेशन है उसका व्यय खर्च कौन वहन करे? सरकार। दूसरा बहुत अच्छा चीज़ है, गांव में देसी भाषा की पाठशाला स्थापित हो। यह भी बहुत अच्छा चीज़ है कि गांव में जो है देसी भाषा की छोटी-छोटी पाठशालाएं बनाई जाए। इसके बाद आंग्ल देसी भाषा स्तर के हाई स्कूल हो, मतलब हाई स्कूल में दोनों भाषा पढ़ाइए, आंग्ल भी अंग्रेजी पढ़ाइए और देसी पढ़ाइए, देसी से अंग्रेजी, अंग्रेजी से देसी में कन्वर्ट करके बताइए, ये भी एक था। उसके बाद लंदन के तर्ज पर विश्वविद्यालय जो परीक्षा लेकर उपलब्धियां दे, उपाधियां दे। पहले क्या होता था कि परीक्षा नहीं होती थी, उपाधियां दे दी जाती थी। अब हुआ कि नहीं, लंदन के तर्ज पर जो विश्वविद्यालय हैं वो परीक्षा ले पहले और उसके बाद उपाधि दे, ऐसे ही उपाधि बांटते ना चले। उसके बाद स्त्री शिक्षा बहुत इंपॉर्टेंट है, स्त्री शिक्षा तथा व्यावसायिक शिक्षा पर बल दिया, यानी लोगों को बताइए थोड़ा बिजनेस बिजनेस के बारे में, व्यवसाय कैसे हो, व्यवसाय का जो है जो भी गुणधर्म है वो सभी बताइए, और स्त्री शिक्षा को उन्होंने क्या किया, प्रोत्साहित करने का प्रयास किया। उसके बाद निजी यहाँ देखिए, निजी ये प्रयत्न है, निजी प्रयत्नों को प्रोत्साहन हेतु अनुदान, यहाँ पे आ, निजी प्रयत्न नहीं है, निजी संस्थान है। निजी संस्थान यानी कुछ ऐसे संस्थान जो शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, उनके प्रोत्साहन हेतु कुछ अनुदान व्यवस्था हो, कुछ सब्सिडी मिले, लोगों को पैसे मिले, खोलिए स्कूल। और पाश्चात्य शिक्षा के प्रसार की घोषणा, और धीरे धीरे साइड से जो है आप पश्चिमी शिक्षा को भी घुसाइए ताकि लोग हमारी संस्कृति से भी परिचित हो। पाश्चात्य शिक्षा, पश्चिमी शिक्षा यानी ब्रिटिश शिक्षा, तो इसलिए इसको मैग्ना कार्टा जब बोला जाता है। ये सारी चीज़ें लागू भी हुई थी और इससे शिक्षा के क्षेत्र में क्या आई थी, क्रांति आई थी। इसी का नाम है चार्ल्स वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन।
तो आप अगर ध्यान से सोचिएगा, आप लोग अगर दिमाग लगाइएगा, आप लोग इसे जो है ये नहीं सोचिए कि लिखा हुआ है हमें याद करना है, जी नहीं, हमें समझना है। अगर आपको ये मौका मिले तो आप क्या-क्या चीज़ें करेंगे, अगर आप ऐसे सोचेंगे तो आपको जो है ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, तो ये चार्ल्स डिस्पैच हो गया। आगे देखिए कुछ अन्य प्रयास 1840 से अंठावन, अठारह सौ सत्तावन आ गया। अभी उधर मैटर थोड़ा सा जग रहा है, लेकिन उसमें क्या हुआ, तीनों प्रेसिडेंसी कौन कौन सी, कलकत्ता, बम्बई और मद्रास, उसमें क्या किए गए, विश्वविद्यालय खोले गए। ठीक, अठारह सौ उनचास में क्या हुआ, बेधुन पाठशाला की स्थापना की गई। बेधुन मतलब मुख्यतः स्त्री शिक्षा के प्रोत्साहन हेतु। उसके बाद पूसा में कृषि संस्थान और रुड़की में अभियांत्रिकी यानी इंजीनियरिंग संस्थान की स्थापना की गई। उसके बाद और क्या हुआ प्रयास, चार्ल्स वुड द्वारा जो विधियां आई थी डिस्पैच, उसको 50 वर्षों तक प्रभावी कर दिया गया और ईसाई मिशनरियों ने भी अपना उसमें कुछ योगदान दिया। तो देखिए कितने आराम से जो है ये कुछ अन्य प्रयास भी हुए इसके अलावा, जिससे शिक्षा के प्रसार में बल मिला। हो गया कहानी खत्म। अठारह सौ सत्तावन तक एक चरण खत्म, शंख बजा दिया जाए, सत्यनारायण भगवान कथा कथा समाप्त हुआ। ठीक है, आप लोग अपने घर ना जाएं, दूसरा कथा शुरू होने वाला है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि कैसे जो है, कैसे शुरुआत हुई थी कंपनी के शिक्षा के अंतर्गत। वॉरेन हेस्टिंग्स ने कुछ प्रयास किए, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद कुछ विवाद हुए, है ना, पीछे देखिए, उसके बाद क्या हुआ कि विवाद हुए, क्यों उन्होंने किस उद्देश्य से लाया था। तो ऐसे करके हम लोगों ने ये सब चीज़ें पढ़ी चार्टर एक्ट में, उसके बाद लॉर्ड मैकाले का स्मरण पत्र। अब यहाँ पे देखिए <clears throat> क्राउन के शासन, अब अठारह सौ सत्तावन लड़ाई हो गया, अठारह सौ अंठावन आ गया। अठारह सौ अंठावन में भारत में क्या हुआ था, शासन क्राउन के हाथ में चला गया था, है ना, कंपनी का शासन समाप्त। अब क्राउन के शासनाधीन शिक्षा का विकास कैसे हुआ, अब इसको जानते हैं हम लोग कि भैया ब्रिटिश सरकार ने खुद अपने हाथ में बागडोर ले ली। तो आइए जानते हैं क्या क्या चीज़ हुई थी। <clears throat> सबसे पहले हंटर शिक्षा आयोग आया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा आता है, अठारह सौ बिरासी तिरासी में आया था। क्या आया था, हंटर शिक्षा आयोग। प्रारंभिक तथा माध्यमिक स्तर, है ना, की योजनाओं की उपेक्षा की गई। सबसे पहले इस इसके इसने क्या किया कि प्रारंभिक और माध्यमिक स्तर को छोड़ दिया और सीधे उच्च शिक्षा पर ध्यान देने लगे। क्या था भाई हंटर आयोग का सुझाव? यहाँ पे प्रारंभिक तथा माध्यमिक स्तर पर जो है प्रारंभिक योजनाओं की उपेक्षा की गई थी। तो हंटर आयोग ने इस सब चीज़ को देखा और अपना सुझाव दिया। पहला सुझाव देखिए हंटर आयोग का क्या था।
देखिए, मैं आपको गारंटी देता हूं कि जब मैं आपको इस तरह से पढ़ाऊं और इससे संबंधित क्वेश्चन अगर आ गया या कभी-कभी एक नंबरिया वाले में ही किसी में क्वेश्चन घुमा दिया तो आपके क्वेश्चन छूटेंगे नहीं। आप में एबिलिटी होती है कि आप 300 शब्दों में आराम से लिख पाएंगे। मेरा प्रयास यही है, क्योंकि शिक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है और इससे प्रश्न आते हैं। हंटर आयोग का सुझाव क्या था? हंटर आयोग का सुझाव था कि जो शिक्षा होनी चाहिए उसको स्थानीय भाषा में दीजिए। बहुत अच्छी बात है। मैं अगर हिंदी भाषी हूँ और हिंदी में मुझे शिक्षा मिलेगी या मेरे गांव में हिंदी का एक स्कूल शुरू होता है तो बहुत जल्दी जल्दी समझ में आएगा। और वही अगर फारसी में एक स्कूल शुरू करें तो पहले तो पहले ये हमारे लिए चैलेंज होगा, चुनौती होगी, पहले फारसी सीखो तब हम लोग ज्ञान लेंगे। तो उन्होंने यही कहा कि प्रारंभिक शिक्षा जो होती है, प्राइमरी स्कूल की शिक्षा 1 से लेकर 5 तक कम से कम स्थानीय भाषा में दीजिए। उसके बाद प्रारंभिक पाठशालाओं का नियंत्रण जिला बोर्ड को दे दीजिए। प्रारंभिक पाठशालाओं का जो नियंत्रण है कौन कंट्रोल करेंगे? जिला बोर्ड। स्त्रियों हेतु पर्याप्त शिक्षा का प्रबंध कीजिए, साहित्यिक तथा व्यवहारिक माध्यम से शिक्षा दीजिए। ठीक है, तो इन्होंने भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कही। तो शिक्षा के हर एक प्रयास में स्त्री शिक्षा को बल मिला, साहित्यिक तथा व्यवहारिक शिक्षा को माध्यम बनाने का प्रयास किया गया, स्थानीय भाषा में शिक्षा देने का प्रयास किया गया। परिणाम क्या हुआ? देखिए इसका परिणाम 20 वर्षों तक प्रारंभिक तथा माध्यमिक शिक्षा में बहुत सुधार हुआ। मैं बहुत लिखना भूल गया हूँ, बहुत सुधार हुआ। अध्यापन तथा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। पंजाब में अठारह में एक विश्वविद्यालय और इलाहाबाद में अठारह सतासी में एक विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। तो यही ना उन्होंने कहा था कि स्थापना कीजिए विश्वविद्यालय का। तो चार्ल्स वुड का डिस्पैच और हंटर आयोग के का सुझाव और कुछ अन्य प्रयास के थ्रू ये परिणाम सामने आए कि 20 वर्षों तक बहुत सुधार हुआ, विश्वविद्यालय और अध्यापन क्षेत्र केंद्र की स्थापना हुई, जिसमें पंजाब अठारह सौ बिरासी, इलाहाबाद अठारह सौ सतासी। ठीक है, चीज़ हो गया, आगे चलते हैं। आशा करूंगा आपको समझ में आता होगा, और समझ में आ रहा हो तो रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मत कीजिए शेयर, आपको लगता हो कि शेयर करने से सर को कुछ फ़ायदा हो रहा है तो मत कीजिए, आप उस सिर्फ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में अपने सुझाव दीजिए, आपके सुझाव सादर आमंत्रित हैं, क्योंकि मैं आपके सुझाव लेता हूँ, मुझे इंपॉर्टेंट लगता है, मैं उसे करता भी हूँ। अब आया भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904। भाई इतना बड़ा मैंने क्यों लिखा है इसको? क्योंकि भाई साहब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको आप इतने आसानी से स्किप नहीं कर सकते, बस ये जान लीजिए। तो ये है भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904।
क्या हुआ इसमें? तो 1902 में टॉमस रैले की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन हुआ और उसी की सिफारिश पर मैंने यहाँ शॉर्ट में लिखा है, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 आया। यानी ये भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 कहाँ से आया? कहाँ से आया? ये 1902 में टॉमस रैले की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की गई और उसी कमेटी की सिफारिश पर यह आयोग अधि, अधिनियम लाया गया। ठीक है। <clears throat> अब अधिनियम अगर हम जानते हैं कैसे आया तो हमें इसके प्रावधान जानना भी बहुत ज़रूरी है। क्या-क्या प्रावधान था इसके अंतर्गत? तो पहला प्रावधान देखिए, विश्वविद्यालय के अध्ययन तथा शोध पर अधिक कार्य हो, उप सदस्य की संख्या तथा अवधि कम हो तथा ये सरकार द्वारा मनोनीत हो। पहले क्या होता था, कोई भी सदस्य बन जाता, ऐसा नहीं हो। सदस्य जो है टोकरी भर के लाने का जरूरत नहीं है, सदस्य कम हो अच्छा काम करें। तो सब, पहले तो उप सदस्य की संख्या कम कीजिए और जो आ भी रहे हैं उनको सरकार द्वारा मनोनीत हो। उसके बाद तीसरा है अशासकीय कॉलेज पर सरकार का कड़ा नियंत्रण। ऐसे कॉलेज जो अशासकीय हैं, मतलब शासन द्वारा जो है रजिस्टर्ड नहीं है, बस चल रहे हैं शिक्षा देने के लिए, उन पर थोड़ा कड़ा नियंत्रण किया जाए, है ना। उसके बाद विश्वविद्यालय के उत्थान हेतु पाँच लाख प्रतिवर्ष पाँच वर्षों हेतु से, मतलब हर एक विश्वविद्यालय को पाँच वर्ष तक पाँच पाँच लाख यानी पच्चीस पच्चीस लाख रुपया पाँच साल में देने की घोषणा की गई। क्यों? विश्वविद्यालय के उत्थान के लिए। ये सब विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ चार में था। उसके बाद गवर्नर जनरल को विश्वविद्यालय के क्षेत्रीय सीमा निर्धारित करने का अधिकार दिया गया। गवर्नर जनरल को यह अधिकार दे दिया गया कि आप ही डिसाइड कीजिए कि, कि ये जो विश्वविद्यालय है इसका क्षेत्रीय सीमा कहाँ तक होगी। तो ये क्या था, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम के कुछ प्रावधान थे, हम यही चीज़ देख रहे हैं। <clears throat> उसके बाद आया सैडलर विश्वविद्यालय आयोग, ये भी इंपॉर्टेंट है। 1917 में क्या हुआ, एक लीड्स विश्वविद्यालय के उपकुलपति थे, लीड्स ये we short में है, विश्वविद्यालय के उपकुलपति जिनका नाम था डॉक्टर एम ई सैडलर, उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी गठित हुई और फिर उसी कमेटी में क्या किया गया कि ये वही कमेटी का नाम था सैडलर विश्वविद्यालय आयोग। उसमें क्या हुआ, कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं के अध्ययन पर एक रिपोर्ट देने के लिए इसकी, इसका जो है गठन हुआ था। इंपॉर्टेंट है, इसका गठन क्यों हुआ था? इसका गठन हुआ था 1917 में लीड्स विश्वविद्यालय के उपकुलपति डॉक्टर एम ई सैडलर की अध्यक्षता में हुआ था। क्यों हुआ था? तो कलकत्ता विश्वविद्यालय की बहुत सारी समस्याएं थी, तो उन्हीं पर एक रिपोर्ट देने के लिए हुआ था। क्या सिफारिशें हुई? पहला सिफारिश ये हुआ था कि स्कूल की शिक्षा 12 वर्ष तक हो। आजकल है ना, पहले कम कर दिया था, पहले एटे तक किया, एट से ही बोर्ड था, उसके बाद फिर टेंथ बोर्ड कर दिया, उसके बाद फिर ट्वेल्थ तक जो है स्कूल कर दिए। जितने भी स्कूल हैं आजकल हाई स्कूल रजिस्टर्ड सरकार द्वारा, वो सभी क्या कहाँ तक चल रहे हैं, ट्वेल्थ तक चल रहे हैं। तो कहा गया कि स्कूल की शिक्षा जो है बारह वर्ष तक जो है स्कूल की शिक्षा हो। उसके बाद बारह वर्ष मतलब ट्वेल्थ क्लास तक। उच्चतर माध्यमिक के बाद ही विश्वविद्यालय में दाखिला, ये भी नियम आज भी लागू है। आपको क्या यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट दाखिला मिलता है? जी नहीं, आपको पहले कॉलेज पास करके जाना होता है। आप पहले अपने महाविद्यालय में कम से कम ट्वेल्थ या स्कूल में, स्कूल में ट्वेल्थ तक की पढ़ाई करते हैं, उसके बाद आप यूनिवर्सिटी से जुड़ते हैं। तो उच्चतर माध्यमिक के बाद ही विश्वविद्यालय में दाखिला हो। नियम कठोर नहीं बनाए जाएं, मतलब ऐसा नियम नहीं बनाए जो लोग फॉलो ही नहीं करें। दूर दूर संबंधित कॉलेज के बजाय एक एकीकृत व्यवस्था, जैसे देखिए हमारे यहाँ क्या है, बहुत सारा छोटा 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 कॉलेज है, लेकिन एक एकीकृत व्यवस्था है छपरा में जेपी यूनिवर्सिटी, वहीं विश्वविद्यालय से सब कंट्रोल होता है। वही चीज़ कहा गया कि दूर दूर संबंधित छोटा छोटा कॉलेज संस्थान बनाने से बजाय एक एकीकृत व्यवस्था की जाए, मतलब रहे कॉलेज लेकिन सबका कंट्रोल एक जगह से हो। और उसके बाद महिला शिक्षा, विज्ञान एवं तकनीकी शिक्षा तथा अध्यापकों के प्रशिक्षण पर बल दिया जाए। देखिए ये आगे बहुत काम देगा, ये लाइन याद रखिएगा। महिला शिक्षा, विज्ञान की शिक्षा, तकनीकी शिक्षा और अध्यापक जो है उनका, उनकी स्पेशल ट्रेनिंग, इन सब पर जो है बल दिया गया। ठीक है, तो ये सैडलर विश्वविद्यालय आयोग की कुछ सिफारिशें थी। एक चीज़ याद रखिएगा, विज्ञान एवं तकनीक अब हर जगह इस पर जोर दिया जाएगा। ठीक है, तो हमने पढ़ लिया भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम और सैडलर विश्वविद्यालय अधिनियम। ध्यान से समझ के पढ़ेंगे तो आपको और नॉर्मली याद हो जाएगा। आपको लगेगा कि आपको याद नहीं है, लिखने आप बैठेगा तो ए वन बाई वन जो है आपके दिमाग में ये चैप्टर्स खुलते चले जाएंगे। इंपॉर्टेंट। चलिए मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ, ये याद वाद करवाने वाला काम मुझसे नहीं होता है, जबरदस्ती रटवाने वाला काम नहीं होता है मुझसे, मैंने भी कभी नहीं किया है। अब देखिए द्वैत शासन के अधीन शिक्षा कैसे हुई। ठीक है, आप चाहें तो हर एक पेज में पेज वाइज भी कर सकते हैं। तो पहले हमने पढ़ा था कि कंपनी के अधीन कैसे हुआ, कंपनी खत्म हो गया तो क्राउन के अधीन कैसे हुआ, है ना, क्राउन खत्म हो गया तो अब द्वैत शासन के अधीन। तो आप सभी जानते होंगे, आपने अगर इतिहास थोड़ा पढ़ा होगा तो आपको ये चीज़ पता होगी कि 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के पश्चात शिक्षा व्यवस्था प्रांतों को हस्तांतरित किया कर दिया गया। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार हुआ, उसके बाद क्या किया, शिक्षा व्यवस्था प्रांतों को दे दिया गया। 1902 की सहायता जो है पूर्ववत जारी रही। 1902 जानते हैं ना क्या, विश्वविद्यालय अधिनियम में जो पाँच पाँच लाख रुपया पाँच साल तक मिलता था, हर तरह की सहायता मिलती थी, वो पहले से ही लगातार रेगुलर कर दिया गया, मिलते रहेगा। उसका शिक्षा संबंधी महत्वपूर्ण प्रयास जारी रहे, है ना। क्या क्या हुआ शिक्षा संबंधी प्रयास, तो देखिए हार्टोग समिति उन्नीस सौ उनतीस बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कभी आपको अगर शब्दों की कमी हो जाए ना, आपको लगता हो कि इतना में नहीं हो रहा है या कुछ हम भूल रहे हैं, तो अगर कुछ भूल रहे हैं तो कुछ याद भी आ जाएगा, तो ये सब थोड़ा जानकारी में रखिएगा। हार्टोग समिति उन्नीस सौ उनतीस सर फिलिप हार्टोग की अध्यक्षता में हुई थी। शिक्षा में हुए विकास की रिपोर्ट देने के लिए हुआ था, ये तो आपको ऐसे ही याद होगा, ये तो कॉमन है। क्या क्या सिफारिशें थी? तो पहला सिफारिश था प्राथमिक शिक्षा को बल तथा शोध प्रसार शीघ्र प्रसार हो और को अनुचित बताया। देखिए मैंने शोध प्रसार लिख दिया। प्राथमिक शिक्षा को बल मिले तथा शीघ्र प्रसार प्रसार अनुचित, मतलब जल्दी जल्दी पढ़ाने में ये नहीं है, आराम से पढ़ाइए और प्राथमिक शिक्षा कम से कम स्ट्रॉन्ग तरीके से दीजिए उनको, क्योंकि बेस जो है मजबूत रहेगा तो आगे लोग मजबूत रहेंगे, ऐसा उनका मानना था हार्टोग जी का, फिलिप हार्टोग जी का। ठीक है, उसके बाद उन्होंने क्या कहा, कहा कि जितने समर्पित विद्यार्थी हैं उन्हीं को उच्चतर माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा दी जाए, अतः या सामान्य स्तर के को आठवीं कक्षा पश्चात व्यावसायिक शिक्षा दी जाए। अब देखिए का उन्होंने कहा, उनका मान्य मा, उनका उन, उनका मान्य ये था, वो ये मानते थे कि जितने भी समर्पित विद्यार्थी हैं, मतलब जो चाहते हैं कि हम, नहीं होता था, कितने लोग कहते थे कि हम टेंथ तक पढ़ेंगे, उसके बाद मुझे बिजनेस करना है, मैं उससे आगे नहीं पढ़ूंगा, इट्स ओके, आप नहीं पढ़िएगा तो सामान्य विद्यार्थी हैं, आप टेंथ तक पढ़िए ना जी, आठवीं कक्षा तक पढ़ा के आपको क्या किया जाएगा, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग दी जाएगी, और आपको व्यवसायिक शिक्षा दिया जाएगा, आपको बताएगा कमाना कैसे है, काम कैसे करना है। और जो लोग सच में समर्पित है वो माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा तक जाइए, ये भी ठीक है। उसका विश्वविद्यालय प्रवेश संबंधी नियम कड़े हों, मतलब विश्वविद्यालय में इतना आसानी से प्रवेश नहीं दिया जाए डायरेक्टली, थोड़ा उस पर एग्जाम लीजिए, इंटरव्यू लीजिए, उनके उनके रिकॉर्ड्स जांचिए, थोड़ा सा नियम को कड़ा बनाइए विश्वविद्यालय में घुसने के लिए, नहीं तो सभी विश्वविद्यालय के छात्र बन जाएंगे, अब फिर कोई पढ़ेगा नहीं, बिना मतलब का पेपर का काम बढ़ जाएगा। तो ये सारे हार्टोग समिति ने कहा। उसके बाद मूलभूत शिक्षा की वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस। देखिए अब कैसे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, अब हम लोग बढ़ रहे हैं आज़ादी की ओर, है ना। <clears throat> वर्धा योजना क्या थी, ध्यान से देखिएगा, याद रखिए वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस और ये संबंधित है मूलभूत शिक्षा यानी बेसिक एजुकेशन से। ठीक, उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस द्वारा वर्धा में शिक्षा में सुधार हेतु एक सम्मेलन हुआ, यही इसी में इस योजना की घोषणा हुई। उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस द्वारा वर्धा में एक शिक्षा में सुधार हेतु अलग सम्मेलन किया गया, वो अधिवेशन नहीं है ना। उन्नीस सौ सैंतीस का अधिवेशन जैसे फैजपुर में मेरे ख्याल से हुआ था, जहाँ तक मुझे याद है सुभाष चंद्र बोस ने किया था, जहाँ तक मुझे याद है, उतना मुझे ठीक से याद नहीं है इसके, लेकिन ये अधिवेशन नहीं है, ये एक स्पेशल सम्मेलन हुआ था सर, ये सिर्फ शिक्षा के लिए हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में, वर्धा में हुआ था, इसलिए वर्धा योजना बोलते हैं।
मूलभूत शिक्षा में सुधार हेतु बेसिक जो एजुकेशन है उसमें सुधार हो, एक राष्ट्रीय स्तर की नीति बनाने पर विचार किया गया। बोला गया कि भाई नेशनल लेवल पर एक जो है हमें टीम बनाना है। गांधी जी की मान्यता थी कि पाश्चात्य शिक्षा ने मुट्ठी भर भारतीय तथा जनसाधारण के मध्य खाई बना दी है। ये गांधी जी का मानना था। किनका मानना था? गांधी जी का मानना था। गांधी जी कहते थे कि जो मुट्ठी भर तो लोग है जो अंग्रेजी जानता है, कितने लोग हैं जो बहुत अच्छा इंग्लिश जानते हो, ब्रिटिश लैंग्वेज जानते हो? बहुत कम, दो चार लाख में एक दो आदमी होंगे चाहे नहीं होंगे। तो ये कुछ मुट्ठी भर लोगों ने क्या किया, अंग्रेजी सीखने के चक्कर में बहुत बड़े जनसंख्या को इग्नोर कर दिया और बीच में एक बहुत बड़ी खाई उत्पन्न कर दी लोगों ने। तो ये गांधी जी ने कहा था। अच्छा, तो ये वर्धा योजना में क्या-क्या प्रावधान हुआ था? तो देखिए, वर्धा योजना चूंकि कांग्रेस द्वारा था तो ध्यान से देखिएगा क्या-क्या चीज़ हुई थी। पाठ्यक्रम का आधार दस्तकारी को सम्मिलित किया जाए। पाठ्यक्रम में जो है आधार दस्तकारी, मतलब दस्तकारी मतलब होता है कुछ ना कुछ कार्य करना, कुछ ना कुछ डेंटिंग पेंटिंग संबंधी या कुछ ना कुछ मतलब टैलेंट कहिए उसको, तो आधार दस्तकारी को सम्मिलित किया जाए। सात वर्ष निःशुल्क मातृभाषा में शिक्षा अनिवार्य कीजिए। भाई कांग्रेस का बनाया हुआ है तो ये सब चीज़ तो आएगा ना। सात साल तक निःशुल्क शिक्षा चाहिए और मातृभाषा हिंदी में चाहिए। उसके बाद कक्षा दो से सात तक माध्यम हिंदी हो। उसके बाद शिक्षा जो है हस्त उत्पादित कार्यों पर आधारित हो, यानी हाथों से जो जो चीज़ बनाते हैं उनके बारे में लोगों को सिखाया जाए, मतलब कुछ कर, कुछ बनाने को, कुछ अच्छा करने को सिखाया जाए। और 20 वर्षों में वयस्कों को साक्षर बना, सभी वयस्क जो हैं सबको साक्षर बना दीजिए, एटलीस्ट उन्हें अपना नाम लिखने आना चाहिए, ये टारगेट था। तो ये प्रावधान था मूलभूत शिक्षा की वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस का, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो ये भी समझ में आ गया। अब देखिएगा ना, खाली आपको हेडिंग आ जाएगा ना तो आपको दिमाग में सब आ जाएगा। कुछ इस तरह से हमें पढ़ना है कैसे भारत में शिक्षा का विकास हो रहा है। अब देखिए, अब आ गया स्वतंत्रता पश्चात शिक्षा, है ना। स्वतंत्रता पश्चात यानी आज़ादी के लड़ाई के बाद शिक्षा का विकास कैसे हुआ। तो देखिए उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में राधा कृष्णन आयोग आया था। क्या आया था? राधा कृष्णन आयोग। इसकी सिफारिशें क्या थी भाई? तो इसकी सिफारिश थी, सिफारिश था, पहला सिफारिश कि विश्वविद्यालय से पहले बारह वर्ष का अध्ययन अनिवार्य है, ये याद रखिएगा। राधा कृष्णन आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास के अंतर्गत कितने वर्षों का अध्ययन अनिवार्य किया गया था? बारह वर्षों का। किसके पूर्व? विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी में एडमिशन पूर्व आपको क्या होना चाहिए? बारह वर्ष आपको स्कूल में पढ़ना है। उसके बाद उच्च शिक्षा के तीन मुख्य उद्देश्य निर्धारित किए। पहला क्या है कि सामान्य शिक्षा हो, सरकारी शिक्षा हो और व्यावसायिक शिक्षा हो। यानी सामान्य शिक्षा जो ज्ञान जरूरी है, सरकारी शिक्षा यानी सरकारी कार्यों के बारे में पता हो, व्यावसायिक शिक्षा कल हो के उन्हें बिजनेस करना हो, काम करना हो, उसके बारे में शिक्षा मिले। तो तीन को उद्देशित रखा गया। उसके बाद प्रशासनिक सेवा हेतु स्नातक की डिग्री आवश्यक नहीं।
जी हाँ, राधा कृष्णन आयोग ने कहा कि ऐसा भी होता है कि लोगों ने स्नातक नहीं किया लेकिन वो बहुत पढ़े लिखे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा जानते हैं। तो प्रशासनिक जो सेवा आप लोग लेते हैं प्रशासन में, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज जो होते हैं, है ना, उसमें क्या करना है कि स्नातक की डिग्री आप हटा दीजिए। स्नातक की डिग्री अनिवार्य नहीं है, क्योंकि स्नातक की डिग्री कीजिएगा तो मैक्सिमम जो है ऑलमोस्ट मतलब एक बहुत बड़ी जनसंख्या के पास स्नातक डिग्री नहीं है तो वो तो नहीं लेगी भाग। उसके बाद ग्रामीण विश्वविद्यालय की स्थापना, यानी बहुत ज़्यादा दूर नहीं हो, गांव का ही जो है कई गांव को मिला के एक विश्वविद्यालय बने और सहूलियत से बने, मतलब ग्रामीण विश्वविद्यालयों की स्थापना। एक महाविद्यालय में अधिकतम विद्यार्थी संख्या एक हज़ार से अधिक नहीं हो। ऐसा नहीं कि कोच लिए एडमिशन कर लिए, जब विद्यार्थी दस हज़ार होंगे तो अपने आप दस महाविद्यालय खुल जाएंगे, क्योंकि एक में तो लिमिट कितना है, एक हज़ार है। विश्वविद्यालय की शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया जाए, ये भी प्रावधान था। तो देखिए कैसे कितना प्रावधान था। पहला था कि भाई एडमिशन लीजिएगा तो बारह वर्ष तक आपको करके आना है, ले लिए एडमिशन तो आपको तीन तरह का शिक्षा लेना है। उसके बाद अगर आप सब कर लिए, अब आपको उच्च शिक्षा चाहिए तो उच्च शिक्षा लीजिएगा तो प्रशासनिक सेवा मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा, ये हटा दिया जाए। प्रशासनिक सेवा हेतु स्नातक डिग्री को आवश्यक नहीं रखा जाए। उसके बाद ग्रामीण विश्वविद्यालय की स्थापना हो ताकि गांव की पहुंच हो। एक महाविद्यालय में अधिकतम एक हज़ार से अधिक स्टूडेंट नहीं हो और विश्वविद्यालय की शिक्षा को समवर्ती सूची में होता है ना, समवर्ती सूची तीन तरह का सूची होता है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो समवर्ती सूची में शामिल किया जाए ताकि दोनों राज्य और केंद्र दोनों का हस्तक्षेप हो। ठीक है, तो ये राधा कृष्णन आयोग था उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास। अभी और है, इतना ही नहीं है, दस गो प्रावधान था। अभी देखिए सातवां प्रावधान, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की सिफारिश की गई। उच्च शिक्षा हेतु अंग्रेजी माध्यम को हटाने में जल्दीबाजी न किया जाए। मतलब राधा कृष्णन आयोग ने कहा कि ठीक है, उन्होंने कर दिया, उच्च शिक्षा अंग्रेजी में लीजिए, तो इतना हम लोग को जल्दीबाजी नहीं करना चाहिए, हम लोग को समझना चाहिए कि ये हमारे लिए लाभदायक है या फिर हमारे लिए हानिकारक है, है ना। तो इतनी जल्दीबाजी मत कीजिए उसको हटाने में। उसके बाद एक सौ अस्सी दिनों का अध्ययन अनिवार्य, कम से कम एक सौ अस्सी दिन का अध्ययन आपको करना है, कम से कम एक सौ अस्सी दिनों तक अध्ययन आपको करना ही करना है साल में। राज्य की भाषा में शिक्षा देने की प्राथमिकता, अगर राज्य में जैसे तमिलनाडु में केवल तमिल, झाड़ तमिल चलता है, तो पहले वहाँ तमिल को ही आप जो है प्रेफरेंस दीजिए, प्रोत्साहन दीजिए, प्राथमिकता दीजिए। ठीक है, तो ये दस प्रावधान थे राधा कृष्णन आयोग के, इंपॉर्टेंट है। कभी शिक्षा का विकास आए तो इसको जरूर डिस्कशन करना है। अब है कोठारी शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ, इसमें क्या हुआ था भाई? तो डॉक्टर डी एस कोठारी की अध्यक्षता उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। शिक्षा के सभी पक्ष, चरण, सिद्धांत, नीति एवं राष्ट्रीय नमूने की रूपरेखा तैयार कर सरकार को अवगत कराना इसका उद्देश्य था। मतलब ओवरऑल मान लिए ऑलराउंडर, कोठारी शिक्षा आयोग ऑलराउंडर बनाइए इसको, जो भी सुधार लगता हो आपको, जो लगता हो, है ना, वो हर तरह के सुधार के अगर कुछ चांस हैं, है ना, या फिर अ, एक प्लान जो है, प्लानिंग करना है कि कैसे हर तरह की शिक्षा दी जाए, तो उस पर आप क्या कीजिएगा, विचार दीजिएगा, अपने सरकार को अवगत कराइएगा। ये इसके लिए कोठारी शिक्षा आयोग का गठन हुआ था चौंसठ उन्नीस सौ छियासठ। आयोग को अमेरिका, रूस, इंग्लैंड एवं यूनेस्को द्वारा वैधानिक सेवा मिली, यानी इन सब रूस, इंग्लैंड, अमेरिका, यूनेस्को सबने मिलकर इसका सहयोग किया और कई तरह की अपनी अपनी सेवाएं दी जहां जहां तक जिस जो दे सकता था। क्या प्रावधान था भाई, ये जो है कोठारी शिक्षा आयोग, इसका क्या प्रावधान था? तो पहला था कि चौदह वर्ष की आयु तक निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा, ये तो लागू हो गया, उस समय सिफारिश हो रही थी। शिक्षा हेतु तीन भाषाई फॉर्मूला, अभी भारतीय रेल में तीन भाषाई फॉर्मूला है, अनाउंसमेंट होगा ना तीन भाषा में होगा, हिंदी, इंग्लिश और तीसरा जिस राज्य में अनाउंसमेंट हो रहा है उस राज्य की भाषा में, जैसे हमारे यहाँ तमिल में होता है, उड़ीसा में उड़िया में होता है, महाराष्ट्र में मराठी में होता है। राष्ट्रीय आय का सात छः प्रतिशत शिक्षा पर व्यय कीजिए, ये सब कोठारी जो थी का जो है प्रावधान था। कोठारी शिक्षा आयोग जो है यहाँ कोठारी शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ है ना। उसके बाद कृषि तथा औद्योगिक शिक्षा का विकास हो, ये लगभग बाद में जितने भी सुधार हुए सब में शामिल किया गया। विज्ञान तथा अनुसंधान शिक्षा का समीकरण हो, समानीकरण हो, दोनों पर समान बल दिया जाए। सस्ती पुस्तकें उपलब्ध कराइए और पाठ्य पुस्तकों को उत्तम बनाइए। तो कितना इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको अभी दिख जाएगा कि ये सारी चीज़ें ऑलमोस्ट लागू हो चुकी है, यहाँ तक कि अब इससे ज़्यादा ही शिक्षा पर खर्च होता है। ठीक है, समझ गए कोठारी आयोग का क्या काम, क्या उसने अपने रिपोर्ट में कहा। शिक्षा है तो कुछ और नवीन प्रयास हुए, दो चार को देखते हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर को क्या किया गया, शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया। शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल कीजिए, ये किसने कहा था, किसने कहा था? देखिए मैं पीछे मैंने पलट दिया। शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल करने के लिए किसने, कौन सा नियम था, कौन सा ऐसा आयोग था जिसने कहा था कि शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल कीजिए? तो ये था राधा कृष्णन आयोग। ये कौन सा आयोग था? राधा कृष्णन आयोग। इसी ने कहा था कि शिक्षा को समवर्ती, तो ये हो गया, लीजिए हो गया, है ना, अनिवार्य शिक्षा भी हो गया। ठीक है, उन्नीस सौ छियासी में क्या हुआ, नवीन शिक्षा नीति की घोषणा हुई, नई नई शिक्षा नीति बनी। दो हज़ार दो में ये जो प्रावधान था कि चौदह वर्ष की आयु तक निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा मिले, किसका प्रावधान था? कोठारी आयोग का, ये लागू हो गया दो हज़ार दो में। छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों को अनिवार्य तथा निःशुल्क शिक्षा देना को मौलिक अधिकार बना दिया गया। दो हज़ार दस में निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा या फिर बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम लागू हो गया। तो देखिए कुछ नवीन प्रयास कैसे हुए, समझ में आ गया होगा। कठोरी कोठारी आयोग, विश्वविद्यालय आयोग, है ना, तो कैसे अलग अलग तरह के आयोग आए, राधा कृष्णन आयोग, तो इन सभी आयोग की जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी, जो सच में काम की थी, उनको लागू भी किया गया बाद में। अब है देसी भाषाई, जिसे वर्नाक्यूलर, इसका मतलब होता है देसी भाषा या स्थानीय शिक्षा का विकास कैसे हुआ। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा संक्षिप्त इतिहास हम लोग पढ़ते हैं। 1835, 1836, 1838, है ना, बंगाल तथा बिहार में क्या हुआ, देसी भाषा संबंधी शिक्षा के एडम्स रिपोर्ट में बहुत खामी दिखी, है ना, बहुत सारी खामी दिखी। अठारह सौ तैंतालीस से तिरपन जेम्स जोनाथन द्वारा आदर्श विश्वविद्यालय, आदर्श विद्यालय यानी देसी भाषा में शिक्षा देने वाले विद्यालय की स्थापना करने की घोषणा की गई। अठारह सौ तिरपन में डलहौजी द्वारा क्या किया गया, देसी भाषा में शिक्षा को की सशक्त वकालत की गई। देखिए ये जो थे, ये स्थानीय भाषा का विकास कैसे हुआ और इस रिपोर्ट में जित-, जितनी खामियां थी उनको देखते हुए फिर ये सुधार किए गए, ठीक है। अठारह सौ चौवन में हम सभी जानते हैं चार्ल्स वुड्स का डिस्पैच आया था, जिसमें देसी भाषाई शिक्षाओं के संबंध में प्रावधान था। अठारह सौ चौवन इकहत्तर में क्या हुआ था, देसी भाषाओं की स्कूल की संख्या में पाँच गुना की बढ़ोतरी हुई थी। अठारह सौ बिरासी में क्या हुआ, हंटर आयोग का देसी भाषाई स्कूल में का अध्ययन का सुझाव दिया गया। देखिए अब हर कोई जोर दे रहा था, सभी इसका इंपॉर्टेंस समझ चुके थे, है ना। 1904 में क्या हुआ, शिक्षा नीति के स्थानीय निकाय को अधिक धन दिए जाने के पर बल दिया गया। उन्नीस सौ सैंतीस में क्या हुआ, कांग्रेसी मंत्रिमंडल ने देसी भाषाई विश्वविद्यालय को प्रोत्साहन एवं समर्थन दिया था, वही उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। उन्नीस सौ सैंतीस के बारे में हम लोग पीछे भी पढ़ चुके हैं कि उन्नीस सौ सैंतीस में क्या हुआ था। उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस ने जो है क्या किया था, अलग से जो है एक मीटिंग की थी ताकि स्थानीय शिक्षा, स्थानीय भाषा में शिक्षा को बल मिले, ठीक। अब देखिए तकनीकी शिक्षा का विकास कैसे हुआ। और अठारह सौ सतासी के साल में रुड़की में इंजीनियरिंग कॉलेज हम लोग पहले ही पढ़े थे। अठारह सौ अंठावन में पूना में ओवरसियर स्कूल, या पूना में हालांकि तकनीकी शिक्षा पढ़ रहे हैं तो ओवरसियर स्कूल पूसा में भी हुआ, पूसा में भी एक कृषि विद्यालय हुआ था। 1835 में कलकत्ता में चिकित्सा महाविद्यालय मेडिकल कॉलेज, लॉर्ड कर्जन के सहयोग एवं प्रयास से पूसा में कृषि महाविद्यालय। तो कुछ ऐसे विश्वविद्यालय महाविद्यालय का विकास हुआ जो तकनीकी शिक्षा से जुड़े थे। अंग्रेजों की शिक्षा नीति का मूल्यांकन अगर करें, बाद में आप जा-, जानते हैं सभी प्रश्नों में मूल्यांकन करने के लिए आता है, और मूल्यांकन जो होता है किसी भी प्रश्न उत्तर का सबसे उत्तम भाग होता है, क्योंकि मूल्यांकन करते समय ही हमें पता चलता है कि हम कहाँ गलत थे, कहाँ सही थे, या अगला उसका कैसे रिस्पॉन्स देता है। तो अंग्रेजों की जो जितनी भी शिक्षा नीति हमने पहले पढ़ी, हम उनका मूल्यांकन करने जा रहे हैं। तो पहले देखिए क्या था, सीमित रूप से ही सही परंतु सरकार ने शिक्षा के क्षेत्र में कई महत्वपूर्ण कदम उठाए। हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, ऐसा नहीं कि अंग्रेज थे तो उनका बुराई करो, कितना सारा प्रयास किया उन्होंने, है ना। लेकिन भारतीय प्रयास अधिक सराहनीय थे। अंग्रेज जब भी कोई प्रयास करते थे तो उसमें वो अपना जो है पक्ष जरूर रखते थे, लेकिन जो भारतीय प्रयास करते थे वो जनसाधारण के लिए करते थे, कॉमन लोगों के लिए करते थे, उनके सराहनीय थे। आधुनिक शिक्षा को प्रोत्साहित करने हेतु सरकार के प्रयास के विभिन्न चरण, थोड़ा सा देख लेते हैं उन चरणों के बारे में, कैसे कैसे क्या हुआ था। सबसे पहले प्रबुद्ध भारतीयों द्वारा कुछ प्रदर्शन किए गए जिसके कारण सरकार को झुकना पड़ा। अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाने पर अंग्रेजों का ज़्यादा जोर था। ये सब कुछ फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से बार-बार शिक्षा में सुधार करने की आवश्यकता पड़ी, है ना। तो क्यों? तो पहले तो प्रदर्शन किए गए उसकी वजह से, उसके बाद अंग्रेजों ने क्या किया था, शिक्षा को, अंग्रेजी को जो है माध्यम बनाने पर बहुत ज़्यादा जोर दिया था। ये भी एक कारण था आंदोलन का। सरकार को उम्मीद थी कि शिक्षित भारतीय इंग्लैंड में निर्मित वस्तुओं को प्रोत्साहन देंगे। आखिर एक कारण ये भी था कि अंग्रेजों को विश्वास था कि अगर भारतीय अंग्रेजी सीख गए तो उन्हें लगेगा कि इंग्लैंड से आने वाली जो चीज़ें हैं वो उन, उन, वो जो है उनको प्रोत्साहित किया जाए, उनको आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि वो तो इंग्लिश जानते हैं। सरकार की अभिलाषा थी कि पाश्चात्य शिक्षा के प्रसार से भारतीय अंग्रेजी रंग में रंग जाए। सरकार चाहती थी कि अब सब भारतीय अंग्रेजी बोले, है ना, हमारी भाषा बोले। भारतीय शिक्षा की परंपरागत पद्धति द्वारा प्रशासनिक कर्मचारियों की मांग में गिरावट आ रही थी। जी हाँ, भारतीय शिक्षा की परंपरागत पद्धति जो थी इसके द्वारा जो प्रशासनिक कर्मचारी थे, है ना, इनकी मांग में लगातार गिरावट हो रही थी, क्योंकि शिक्षा तो परंपरागत पद्धति से दिया जा रहा है। जनसाधारण की शिक्षा की उपेक्षा से देश में निरक्षरता में वृद्धि हो रही थी। देखिए ये, ये क्या, कैसा कारण है? तो आपने, मैंने पहले बताया था कि कहा गया था कि परंपरागत शिक्षा पद्धति को इग्नोर किया गया। क्यों इग्नोर किया गया? क्योंकि वो भी एक सुधार था, क्योंकि परंपरागत पद्धति जो थी वो उसमें भारतीय कर्मचारियों की मांग में बहुत गिरावट आ रही थी, क्योंकि परंपरागत पद्धति से पढ़ाना सबके बस की बात नहीं थी। जनसाधारण की शिक्षा की उपेक्षा देश में निरक्षरता में वृद्धि हो रही थी। शिक्षा को महंगा करने से यह आम भारतीयों की पहुंच से दूर हो गया। अंग्रेजों द्वारा स्त्री शिक्षा की पूरी तरह से उपेक्षा की गई, इग्नोर किया गया। वैज्ञानिक तथा तकनीकी शिक्षा की भी उपेक्षा हुई। अठारह सौ सत्तावन तक कलकत्ता, बम्बई तथा मद्रास में केवल एक ही इंजीनियरिंग कॉलेज था, बाद में तीनों जगह स्थापना हुआ। तो ये सब कुछ महत्वपूर्ण कारण थे, कुछ फैक्टर्स थे जिनके वजह से शिक्षा में बार-बार सुधार की आवश्यकता पड़ी। और अंग्रेजों ने कई अथक प्रयास किए, कई महत्वपूर्ण प्रयास किए और भारतीयों के प्रयास भी उनसे अधिक सराहनीय थे, जिसकी वजह से शिक्षा का रूप बदला, बच्चों को शिक्षा का अधिकार मिला, निःशुल्क अधिकार मिला, सरकार को अपनी जिम्मेदारी का एहसास हुआ, स्त्रियों की शिक्षा को बल मिला। यही तो मूल्यांकन करना होता है, यही सारी चीज़ें तो आपको अच्छे शब्दों में लिखनी होती है। कितना आसान था, कितना आसान था। आपको लगता होगा अरे यार ये स्पेक्ट्रम इतना मोटा है, खत्म होगा कि नहीं होगा। अरे मैंने सारे चैप्टर ऐसे ही पढ़ाए हैं आराम आराम से, और आप एक दो बार अच्छे से खाली समझ लीजिएगा ना तो आपको फिर मेंस में बैठे नहीं रहिएगा प्रश्न आने पर। ठीक है, अगला चैप्टर जो है मैंने यहाँ लिखा है अध्याय इकतीस, कृषक आंदोलन अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक क्या क्या कृषक आंदोलन हुए सबके बारे में हम लोग डिटेल में अगले दिन पढ़ेंगे। तो तीस तक खत्म हो गया, टोटल पैंतीस चैप्टर है, ज़्यादा चैप्टर नहीं है लूसेंट में, ये स्पेक्ट्रम में। पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, सैंतीस चैप्टर है टोटल, थर्टी सेवन, थर्टी सेवन में थर्टी सिक्स, थर्टी फाइव तक ही इंपॉर्टेंट है। देखिए कितने आराम से ये दो सौ चौवन पेज की के नोट्स तैयार। ठीक है, और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि जो पीडीएफ है, पीडीएफ में क्योंकि पीडीएफ बनाना पड़ता है दोस्त, और पीडीएफ बहुत सारा पड़ा हुआ है मेरे फ़ोन में भी, तो मैं उसे नहीं पढ़ता हूँ, मेरे काम की चीज़ है लेकिन पढ़ता नहीं हूँ। तो पीडीएफ आने पे दिक्कत ये होता है कि आप उसे पढ़ नहीं पाते हैं बार बार। आप खुद लिखिएगा ना खुद, तो आपका एक बार लिखिए तो तीन बार के रिवाइज के बराबर है। तो खुद वीडियो देख देख के उसको रोक रोक के लिखिए ध्यान से, आप एक बार पढ़ लीजिए और उतना लिखने का प्रयास कीजिए। एक बार लिख लिए खुद से तो समझिए आपको याद हो गया। तो आप इससे आपका राइटिंग स्किल्स भी बहुत डेवलप होगा। मुझे पहले सादा पेज पर लिखने की आदत नहीं थी, मैं यहाँ से लिखता और यहाँ ख़त्म करता था एक लाइन। धीरे धीरे देखिए हो गया, धीरे धीरे राइटिंग, धीरे धीरे काम चलने लायक। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, मुझे इंतजार रहता है, मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you very much.